सभी शिक्षक साथियों को मेरा सादर नमस्कार। आपके अपने YouTube channel let's study with Vandana Agarwal में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। प्यारे शिक्षक साथियों, जैसा कि आप सभी अवगत हैं, इन दिनों उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसमें अधिकांश शिक्षकों की ड्यूटी मतदान अधिकारियों के रूप में लगी हुई है। तो इसी क्रम में मैं आज लेकर आई हूँ प्रथम मतदान अधिकारी को क्या-क्या कार्य करने होते हैं, इलेक्शन के दौरान प्रथम मतदान अधिकारी के क्या कार्य और दायित्व हैं, इनके बारे में मैंने आज की वीडियो बनाई है। तो आइए समय व्यर्थ ना करते हुए देखते हैं आज का वीडियो, प्रथम मतदान अधिकारी के कार्य एवं दायित्व। वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो हम देखते हैं प्रथम मतदान अधिकारी के क्या-क्या कार्य हैं। सबसे पहले तो समझ लीजिए कि जो प्रथम मतदान अधिकारी है वो निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति का प्रभारी होगा और मतदाता की पहचान के लिए उत्तरदायी होगा। यानी इस, इनका जो काम है प्रथम मतदान अधिकारी का, वो है मतदाता की पहचान। मतदान स्थल में प्रवेश करने पर मतदाता का जो प्रथम परिचय होता है वो प्रथम मतदान अधिकारी से ही होता है। यानी कि सबसे पहले मतदाता प्रथम मतदान अधिकारी के पास ही जाएगा, जो पहचान के बारे में अपना समाधान करेगा। पहचान के लिए देखिए क्या-क्या चीज़ें हैं जिनसे हम वोट डलवा सकते हैं। कुल हमारे मतदाता पहचान पत्र के अलावा 11 और ऐसे पहचान पत्र हैं जिनके आधार पर हम किसी भी मतदाता का वोट डलवा सकते हैं। तो पहला तो मतदाता पहचान पत्र है एपिक, पासपोर्ट के आधार पर ड्राइविंग लाइसेंस, और ये सर्विस पहचान पत्र है, पासबुक है, बैंक द्वारा जारी फोटोयुक्त पासबुक, पैन कार्ड हो गया, स्मार्ट कार्ड जो कि श्रम मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है, मनरेगा जॉब कार्ड, स्वास्थ्य बीमा स्मार्ट कार्ड। इसके अलावा पेंशन के जो दस्तावेज हैं उनके द्वारा कोई भी सरकारी पहचान पत्र और आधार कार्ड, इन सब के आधार पर हम उस मतदाता की पहचान कर सकते हैं और उसका वोट डलवा सकते हैं। जो वोटर स्लिप होती है, फोटो वोटर स्लिप, उसको हम जानकारी और मार्गदर्शन के लिए तो उपयोग में ला सकते हैं, लेकिन वो पहचान का प्रमाण पत्र नहीं है। ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। एक फोटो युक्त मतदाता पर्ची लेकर आते हैं जो भी मतदाता आते हैं, लेकिन वो उनकी पहचान का जरिया नहीं है। तो हम इन चीज़ों के आधार पर, ये जो हमने बारह चीज़ें देखी, इनके आधार पर हम उनका वोट डलवा सकते हैं। जब मतदाता की पहचान सुनिश्चित हो जाएगी तो लाल स्याही से संबंधित पुरुष मतदाता के विवरण बॉक्स में तिरछी रेखा खींची जाएगी और महिला मतदाता की स्थिति में लाल स्याही से बॉक्स के ऊपरी हिस्से में बाईं तरफ जो मतदाता क्रमांक अंकित है उस पर गोला किया जाएगा।
मतदान की समाप्ति पर कुल डाले गए वोट में महिला और पुरुष वोटरों की संख्या को अलग-अलग बताना, ये भी प्रथम मतदान अधिकारी का कार्य है। अब आप यहाँ देख सकते हैं मतदाता सूची की वर्किंग कॉपी का नमूना। ये देखिए, हम यहाँ देख सकते हैं कि जो पुरुष मतदाता हैं उन पर ऐसे टेढ़ी लाइन खींचनी है, आड़ी लाइन, और अगर महिला मतदाता हैं तो ऐसे गोला उसको क्रमांक को गोल भी करना है साथ में। तो इस तरह से हम जो प्रथम मतदान अधिकारी है उसके कार्य को डिफाइन कर सकते हैं। अब एक चीज आती है ए एस डी मतदाता। ये क्या होते हैं? यदि मतदाता निर्वाचक नामावली में किसी मतदाता के आगे अनुपस्थित यानी कि एब्सेंट, तो ये तो हो गया ए। कहीं और निर्वासित, निवासित मतलब वो कहीं और रह रहे हैं, तो ये हो गए शिफ्टेड यानी कि एस। और डी से मतलब है डेड यानी कि जो मृत हैं। अगर ऐसा अंकित है तो ऐसे जो मतदाता हैं वो ए एस डी कहलाते हैं। ऐसे मतदाता के मतदान स्थल पर उपस्थित होने पर हो सकता है कि वहाँ पर ये दिखा दिए गए हैं ए एस डी मतदाता, लेकिन वो वहाँ पर आ जाए वोट डालने अपने बूथ पर, तो उनकी पहचान सुनिश्चित करने के बाद एक प्रारूप आपको मिलेगा, उस निर्धारित प्रारूप पर घोषणा भरवाते हुए मतदान की अनुमति प्रदान की जाए। ये सारे कार्य हैं हमारे प्रथम मतदान अधिकारी के। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो कृपया वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।